तो दोस्तों आप में से ऐसे कुछ स्टूडेंट हैं जो अभी हमारा अपना होने वाले एग्जाम अपना देने वाले हैं और यहाँ मैं आपको अपना कुछ ऐसी बातें आपको बता देने वाला हूँ जिनको अगर अपना फॉलो करेंगे, जिन्हें अगर अपना जानेंगे समझेंगे तो ऐसे में आप अपना कैसे गलतियों को करने से बच जाएंगे, प्लस आपके पास होने के चांस बेहद बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप मैं आपको एक एक बातें आपको बताऊँगा, समझाऊँगा और आपको उन बातों को अपना फॉलो करना है। तो दोस्तों यहाँ सबसे पहले तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपका जो अपना बनता है अपना एग्ज़ाम सेंटर, तो अपने एग्ज़ाम सेंटर पर अपना कम से कम अपना एक घंटे पहले जरूर पहुंच जाएगा। आपका जो एग्ज़ाम होना है लगभग आपका ढाई बजे शुरू होगा और लगभग अपना आपकी जो एंट्री है लगभग अपना दो बजे के आसपास आपको एंट्री मिल जाएगी। तो ऐसे में आप अपना करीब अपना एक घंटे पहले तो पहुँच ही जाइए, क्योंकि कई बार क्या होता है अपना दिन का समय है, जाम भी होता है या कई बार अपना कुछ और दिक्कत परेशानी भी हो जाती है या कई बार अपना एग्ज़ाम सेंटर ढूंढने में भी टाइम लग जाता है। इसलिए अपना कम से कम अपने एग्ज़ाम सेंटर पर एक घंटे पहले पहुंचिए। जब अपने एग्ज़ाम सेंटर पर पहुंचेंगे तो वहाँ पर अपना लगी होगी लिस्ट, उस लिस्ट में अपना चेक करिएगा कि आपका जो रोल नंबर है तो उस रोल नंबर के अकॉर्डिंग आपको किस रूम नंबर में या कौन से फ्लोर पर या कौन से अपना जो है कि हॉल वगैरह में जाना है, तो उसकी जानकारी आपको अपना वहाँ पर लगी लिस्ट में आपको मिल जाएगी। जिससे क्या होगा कि आपको वहाँ पर अपना जो काफ़ी सारे जो टाइम है वो अपना बच जाएगा। आप डायरेक्ट अपना उसी अपना फ्लोर पर उस, उसी अपना रूम में अपना एंट्री कर सकते हैं जहां आपका एग्ज़ाम होना है। एक और यहाँ पर आपको बात बताना चाहता हूँ कि जब अपना एग्ज़ाम देने जाएंगे तो अपने साथ में कुछ चीज़ों का अपना जरूर कैरी करिएगा। आपका एन का ओरिजिनल आईडी कार्ड वो जरूर रखिएगा अपना हार्ड कॉपी में, अपना हॉल टिकट हार्ड कॉपी में जरूर रखिएगा, अपना बंदा आईडी प्रूफ वो अपना जरूर रखिएगा। तो ये कुछ चीज़ें ऐसी है जो आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर अपना आपके सेंटर पर अपना जो है कि मोबाइल फ़ोन या इस तरह का कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट अलाउ नहीं है, इसलिए ये चीज़ें आपके पास अपना हार्ड कॉपी में होनी चाहिए। क्योंकि कई बार क्या होता है कि अपना आईडी कार्ड या हॉल टिकट आईडी प्रूफ ना होने की वजह से कई बार अपना स्टूडेंट को अपना एग्ज़ाम अलाउ नहीं किया जाता है। अगर आपके पास ये चीज़ें होगी तो ऐसे में आपको एग्ज़ाम देने में काफ़ी आसानी होगी। एक और यहाँ पर ख़ास बात आपको बता देना चाहता हूँ कि आपकी जो थ्योरी एग्ज़ाम है तो यहाँ पर आपका बनता है सिलेबस। इस सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके 40% चैप्टर आपके एग्ज़ाम में नहीं आएंगे, 60% चैप्टर ही आपके एग्ज़ाम में आएंगे। उन्हीं 60% चैप्टर से आपके अपना क्वेश्चन पेपर बनेगा। और सिलेबस को लेकर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ जो कि आपको हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। तो आपके जो भी सब्जेक्ट है वोकेशनल छोड़कर बाकी जो भी सब्जेक्ट है आपके, तो उन सभी सब्जेक्ट में 40% चैप्टर कट हुए हैं, तो वो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर सिलेबस वाली वीडियो में अपना चेक कर सकते हैं। एक और यहाँ पर आपको खास बात बता देना चाहता हूँ जो कि आपको बनता है पंद्रह मिनट। जी हाँ, तो यहाँ पर हमारा अपना एन एस वालों की तरफ से क्या है कि अपना सी बी एस ई के जैसे या बाकी दूसरे बोर्ड के जैसे हमारे पर रखा गया पंद्रह मिनट कि पंद्रह मिनट स्टूडेंट को पंद्रह मिनट स्टूडेंट को अपना क्वेश्चन पेपर रीड करने के लिए दिया जाए। तो यहाँ पर आपको अपना बनता है जो कि आपके एग्जाम में ढाई बजे शुरू हो जाएगा, यानी लिखने वाला जो काम है आपका ढाई बजे शुरू हो जाएगा और जो क्वेश्चन पेपर है आपको मिलेगा दो पंद्रह पर। तो दो पंद्रह पर आपको जो क्वेश्चन पेपर मिलेगा तो उसे अपना फटाफट अपना रीड करते रहिएगा और जिन क्वेश्चन के आंसर आपको पता है, लगभग आपको लगता है कि इसका आंसर ये है, क्योंकि बहुत से क्वेश्चन क्या है कि आपके अपना टिक मार्क में आएंगे, ट्रू फॉल्स में आएंगे, फिल द ब्लैंक्स में आएंगे, मैचिंग में आएंगे, तो आप अपना जो है कि उसमें छोटा छोटा भी अपना उसमें टिक वगैरह आप करते रहेगा, ताकि जो अपना ढाई बजे आंसर शुरू हो तो आपको करने में अपना काफ़ी आसानी हो सके। तो आप उसमें बड़े बड़े टिक मत करिएगा, हल्का हल्का सा डॉट लगा सकते हैं जिससे आपको अपना आसानी हो कि किसका आंसर क्या है। इसके अलावा यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ कि आप अपना आंसर लिखने के लिए ब्लू और ब्लैक पेन का इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ, तो यहाँ पर अपना जो है कि क्वेश्चन नंबर आपको लिखना है, क्वेश्चन नहीं लिखना है। क्वेश्चन नंबर लिखिए और नीचे अपना आंसर नंबर लिखकर अपना आंसर करिए। जो उसमें कुछ मेन मेन अपनी बातें बनती है तो वो अपना ब्लैक पेन से ले सकते हैं और ब्लू पेन से उनको अपना एक्सप्लेन कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया है कि आप अपना जो है क्वेश्चन नंबर जरूर लिखिएगा। कई बार अपना स्टूडेंट है आंसर तो लिख देते हैं, लेकिन ये नहीं पता चलता कि वो अपना किस क्वेश्चन का क्या आंसर है। इसलिए क्वेश्चन नंबर अपना क्लियरली लिखा हो, आंसर नंबर क्लियरली लिखा हो और फिर उसके बाद में आंसर किया हो, तो ऐसे में टीचर को अपना चेक करने में काफ़ी आसानी होगी। इसके साथ ही यहाँ पर मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपको आंसर लिखने के लिए मिलती है आंसर शीट, और ये आंसर शीट लगभग अपना बत्तीस पेज के आसपास की होती है और इसमें आपका बनता है फ्रंट पेज। तो फ्रंट पेज पर आपका अपना बनता है कुछ डिटेल, और वो डिटेल क्या है का, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होती है, इसलिए आप अपना उन्हीं डिटेल को फिल करिएगा जिसको लेके अपना श्योर है। जो आपको नहीं पता है तो उसमें तुक्का बिल्कुल ही मत मारिएगा, क्योंकि अगर आप उसमें अपना गलती करोगे तो ऐसे में आपको कोई दूसरी शीट आपको नहीं मिलेगी और कई बार उसमें अपना फ्लूइड लगाना भी अलाउ नहीं होता है। इसलिए आप अपना वही डिटेल फिल करिएगा जिसको लेके अपना श्योर है। जो आपको नहीं पता है तो वो छोड़ दीजिएगा, क्योंकि जब अपना वहाँ के जो टीचर्स है, जो चेकर है, जब आपके आंसर शीट को चेक करने के लिए आएंगे, उसमें कुछ कमी होगी तो आपको बता दिया जाएगा कि किसमें क्या अपना रह गया है, तो तब अपना उनसे पूछ कर अपना आप भर सकते हैं। क्योंकि अगर आप अपना आंसर शीट को अपना गलत कर देते हैं तो ऐसे में क्या है कि हो सकता है कि फिर अपना आपके रिजल्ट में आने में दिक्कत परेशानी वगैरह हो जाए। एक और यहाँ पर आपको ख़ास बात बता देना चाहता हूँ कि आपका एग्ज़ाम ढाई बजे तो शुरू हो जाता है और लगभग दो पंद्रह पे आपको क्वेश्चन पेपर तो मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर अपना ख़त्म होने का टाइम सबका बराबर नहीं है। तो कोई पेपर अपना दो घंटे का होता है, कोई डेढ़ घंटे का होता है, कोई ढाई घंटे का, कोई तीन घंटे का। तो जब आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा तो उसमें आप अपना ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि आपको क्वेश्चन पेपर यानी कि वो एग्ज़ाम देने के लिए आपको अपना कितना समय दिया गया है, तो उसी समय के हिसाब से अपना क्वेश्चन पेपर अपना पूरा अटेम्प्ट करिएगा। जैसे कि आपको डाटा एंट्री का एग्ज़ाम है तो डाटा एंट्री में आपका जो टाइम आपको मिलता है दो घंटे मिलता है, यानी कि अपना ढाई बजे शुरू होगा और साढ़े चार बजे ख़त्म हो जाएगा। हिंदी का पेपर है, ये इंग्लिश का पेपर है जो कि ढाई बजे शुरू होगा और साढ़े और साढ़े पाँच बजे आपका ख़त्म होगा, तो यानी कि आपको उसमें तीन घंटे मिलेंगे। तो आप अपना ज़रूर पता कर लीजिएगा कि आपका जो क्वेश्चन पेपर है, जो एग्ज़ाम है, वो कितने घंटे का है, तो उसके अकॉर्डिंग अपना स्पीड रखिएगा, उसके अकॉर्डिंग अपना आंसर अपना करिएगा। ये मत सोचिएगा कि हाँ तीन घंटे का पेपर है, आप पता चले कि हाँ ये तो पेपर दो घंटे का था, तो ऐसे में आपके कई सारे क्वेश्चन मिस हो सकते हैं।
इसलिए अपना टाइम को ज़रूर पता करिएगा और अपना जो है कि जो आपको टाइम मिला है उतने टाइम होने तक अपना आंसर करते रहेगा। आप दूसरों को मत देखिएगा कि दूसरे स्टूडेंट अपना उठ उठ के जा रहे हैं, क्योंकि आप ये सोचेंगे कि दूसरे स्टूडेंट हैं वो उठ उठ के जा रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि उनका क्वेश्चन पेपर पूरा हो गया, कि उन्होंने अपना आंसर पूरा कर लिया, अब मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ। आप ये मत सोचिए, आप ये सोचिए कि वो उनको अपना आंसर नहीं आ रहा था और वो फ्रस्ट्रेटेड होकर अपना एग्ज़ाम छोड़ के जा रहे हैं। तो आप ये मत देखिएगा कि उनका हो गया तो वो जा रहे हैं, नहीं। तो, तो ऐसे में आपको अपना एग्ज़ाम आपको दिए गए समय तक अपना पूरा करना है। जी हाँ, तो आपका जब तक आपको पूरा क्वेश्चन पेपर ना हो जाए, जब तक आपको दिया गए समय के हिसाब से क्वेश्चन पेपर पूरा ना हो जाए, आपको अपना एग्ज़ाम हॉल से आपको नहीं जाना है। चाहे टीचर भी कहे कि हाँ भाई जल्दी करो जल्दी करो अपना पेपर दो जाओ, तो आपको टीचर की बातें भी आपको सुननी नहीं है, क्योंकि जो टीचर है उसको तो अपने के ड्यूटी लगाने से मतलब है, उसको तो अपनी ड्यूटी लगाई और अपना पैसे लेने से मतलब है, उसको आपके करियर से कोई मतलब नहीं है। तो ऐसे में आप टीचर की बातों पर भी ध्यान मत दीजिएगा। आपको जो समय दिया गया है आप उस समय तक अपना क्वेश्चन पेपर करने में लगे रहे, क्योंकि आपके पास वही एक मौका है अपना पास होने का, अच्छे नंबरों से पास होने का वही मौका है। अगर आप टीचर की बातों में आके या दूसरे स्टूडेंट के आदतों में आके कि वो एग्ज़ाम से जा रहे हैं उनको देखोगे, या क्लास में मैं हम गिनती के कुछ ही बच्चे बचे हैं मुझे भी निकल जाना चाहिए, अगर ये सोचोगे तो ऐसे में आप बहुत बड़ी गलती कर सकते हो। तो आपको अपना पूरा टाइम होने तक अपना एग्ज़ाम अपना कंप्लीट करना है। इसके अलावा यहाँ पर मैं आपको एक और बात कह देना चाहता हूँ कि आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी के लिए अपने जो है कि कोई एक अच्छा सा स्टडी मटेरियल ले लीजिएगा, कोई भी गाइड वगैरह या कोई भी अपना सैंपल पेपर वगैरह जो भी आपको सही लगे आप वो ले लीजिएगा। आप तरह तरह के गाइड, कुंजी, सैंपल पेपर, बुक्स ये सब मत करिए, क्योंकि आप जो है कि एक तरह से ये समझिए कि दस किताबों को करने से अच्छा है कि एक ही किताब को अपना दस बार कर लीजिए, तो वो आपके लिए ज़्यादा फ़ायदा है कि कभी आप इस पे जा रहे हो कभी उस पे जा रहे हो, तो ऐसे में वो सही नहीं है। तो कोई भी एक अच्छा स्टडी मटेरियल लेके उसकी अच्छे से अपना तैयारी कर लीजिए, तो वो आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। इसके साथ यहाँ पर मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपना सेल्फ स्टडी करें। जी हाँ, तो आप जो है कि ग्रुप स्टडी मत करिए। ग्रुप स्टडी में क्या होता है, कई बार पढ़ाई हो नहीं पाती है या एक दूसरे के ऊपर डिपेंड हो जाते हैं, तो ऐसे में पढ़ाई अपना करना मुश्किल हो जाता है। तो आप अपना जो है कि अपना अच्छा सा टाइम टेबल बनाकर अपना खुद का अपना जो है कि सेल्फ स्टडी करें तो वो ज़्यादा आपके लिए सही रहेगा। और यहाँ एक और बात आपके लिए बता देना चाहता हूँ कि आप अपना प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर अपना ज़रूर अपना देखेगा। जी हाँ, तो लास्ट टाइम जो हमारा अपना एग्ज़ाम हुआ था तो वो क्वेश्चन पेपर आपको अपना NIOS की वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि आपका क्वेश्चन पेपर किस हिसाब से आने वाला है, उसमें कुल मिला के कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, उसमें टाइमिंग क्या रहेगी, उसमें अपना कितने एमसीक्यू क्वेश्चन है, कितने उसमें अपना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, कितने उसमें अपना सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तो उन सब की आपको अपना आइडिया हो जाएगी। तो उस हिसाब से अपना जो है कि अच्छे से तैयारी आप कर पाएंगे।
और एक और यहाँ पर ख़ास बात आपको बता देना चाहता हूँ कि आपका जो बनते हैं क्वेश्चन आंसर, तो आप पूरी कोशिश करें कि आप सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करें। जी हाँ, पहले आप वो करिए जो आपको काफ़ी अच्छे से आते हैं, बाद में आप वो भी करिए जो आपको नहीं भी आते हैं। छोड़िएगा कोई भी मत, क्योंकि छोड़ दोगे तो छोड़े हुए क्वेश्चन में कोई भी टीचर मार्क्स नहीं देने वाला। लेकिन अगर आप अपना जो है कि गलत भी करोगे तो गलत में भी अपना जो है कि सही होने के चांस रहते हैं, कुछ ना कुछ मार्क्स मिलने के चांस रहते हैं। इसलिए कोई भी क्वेश्चन छोड़िएगा मत, पहले वो करिए जो आपको काफ़ी अच्छे से आते हैं। उससे क्या होगा कि टीचर के ऊपर एक अच्छा इंप्रेशन बनेगा, वही सोचेगा कि हाँ जो स्टूडेंट है अपना पढ़ने वाला है, अगर शुरू में सही ही है तो आगे भी अपना सही हो गए। तो ऐसे में आप शुरू में वो करिए जो आपको काफ़ी अच्छे से आते हैं, बाद में वो भी करिए जो आपको नहीं भी आते हैं, आप करिए, भले बना बना के करिए लेकिन करिए। बाकी दोस्तों आपको हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में आपके जो भी सब्जेक्ट है तो उन सभी सब्जेक्ट को लेकर ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्ट को लेकर आपको अपना वीडियो मिल जाएगी, जिनसे तैयारी करके अपने पास होने का पक्का कर सकते हैं, आपके मार्क्स काफ़ी अच्छे आ सकते हैं और सारे सारे वीडियो आपके लिए बिल्कुल फ्री है। बस आपको उनसे अपनी तैयारी करनी है और उन बातों को फॉलो करना है जो मैंने अभी बताई, और प्लस उन सभी वीडियो में आपको मैंने जो बना बातें बताई है जो आपको अपने देखने को मिलेगी, तो उन सभी अगर बातों को फॉलो करेंगे तो आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता। बाकी दोस्तों मैं आपसे किस तरह की कोई डिमांड नहीं करता, बस मैं ये चाहता हूँ कि आप इन वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करिएगा ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। एनओएस में ऐसे कई हज़ारों लाखों विद्यार्थी हैं जो महंगी महंगी कोचिंग सेंटर में नहीं जा सकते, या बहुत से ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं अपना जॉब वर्किंग है, अपनी जॉब से समय नहीं निकाल पाते, या ऐसे भी अपना बहुत से स्टूडेंट हैं जिनके आसपास में अपना जो एजुकेशन को लेके अपना सुविधा नहीं है। तो ऐसे में अगर आप ये वीडियो उन दोस्तों के साथ में शेयर कर दोगे तो उनके लिए वीडियो बहुत ही अपना हेल्पफुल होगी, किसी वरदान से कम नहीं होगी। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करेगा, बस मैं ही चाहता हूँ, बाकी मैं आपसे किसी और तरह की कोई डिमांड नहीं करता। और दोस्तों मेरी तरफ से आपको शुभकामनाएं हैं कि आपका एग्ज़ाम काफ़ी अच्छा हो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thanks for watching.